आजकल हमने देखा होगा कि बच्चों में बहुत ज़्यादा anxiety आ रही है। उसकी वजह बहुत सारी हैं, उनका फूड है, सोशल मीडिया है, टीवी देखना है, गेम्स है, video games, ये सारी चीज़ें मिल के जो है ना इस वक्त पूरे का पूरा कल्चर है जो बच्चों में anxiety create कर रहा है। अब दो तरह की anxiety होती है, एक बच्चों की सेल्फ क्रिएटेड anxiety होती है और एक बच्चों की रियल anxiety होती है। सेल्फ क्रिएटेड उनकी वो होती है जब उनको आप ऐसा काम कहते हैं कि ये काम कर लो, पढ़ाई का काम आता है तो वो anxiety start हो जाती है। Other than that they are okay with their relationship, with their friends, with each and everything. लेकिन जो ही उनका प्रैक्टिकल काम जो वो लाइक नहीं करते हैं तो उनको anxiety शुरू हो जाती है। अब मैं बात करती हूँ जिनको रियल anxiety होती है, उसमें क्या होता है, बच्चे नाखून चबाते हैं, बालों को खींचते हैं, उसके बाद ये कि बार बार बाथरूम जाना, खाना खाते हुए टेबल पे उठना, एक बात करते हुए दूसरे बात पे चले जाना, सुबह स्कूल जा रहे हैं तो they are crying, उनको कोई प्रॉब्लम है, कोई इश्यू है, बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन उन इश्यूज़ की वजह से उनके अंदर जो anxiety आ रही है वो एज अ parent आपको पता होना चाहिए कि उस anxiety को आपने कैसे डील करना है। होता क्या है कि शुरू शुरू में पेरेंट्स बिल्कुल इस चीज़ को नॉर्मल ले रहे होते हैं कि बच्चा है ठीक हो जाएगा, थोड़ा सा मसला हो गया है, लेकिन वही टाइम होता है आपको रियलाइज़ करने का कि बच्चे के साथ हो क्या रहा है, क्योंकि anxiety create करती है डिप्रेशन, और डिप्रेशन जब होता है तो ये चीज़ें क्रिएट करती हैं आपकी बॉडी का जो कॉर्टिसोल है उसको इंक्रीज़ करती है। एक छोटी सी एज में छोटा सा बच्चा है जो कॉर्टिसोल को सफ़र कर रहा है कॉर्टिसोल की वजह से, और आप लोग उसको सही कर सकते हैं। ये चीज़ें आपके control में हैं। अब आप उसको सही कैसे कर सकते हैं? नंबर वन, आप उसको आइडेंटिफाई करें कि प्रॉब्लम है, आइदर anxiety है कि नहीं है, और anxiety किस वजह से है। अगर तो वो आपके control में है वो चीज़, फ़र्ज़ करें स्कूल की वजह से anxiety है, आप स्कूल जाते हैं, टीचर से बात करते हैं, लेकिन वो control नहीं होती है, तो फिर उसको थोड़ा सा डिफरेंट डील करना है। लेकिन अगर anxiety की रीज़न कोई गेम्स हैं, कोई आपके घर में लड़ाई झगड़ा है, कोई और बातें हैं, तो उस चीज़ को आप पॉइंट आउट करें, क्योंकि जब आप प्रॉब्लम को पॉइंट आउट करेंगे तो आप उसका रेजोल्यूशन देख सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है कि अपने बच्चों को जो उनकी आदत हैं उनको स्ट्रक्चर करें, उनका सोना उठना, उनकी स्पिरिचुअलिटी, उनकी फिज़िकल हेल्थ, उनकी मेंटल हेल्थ, जब तक आप बैलेंस नहीं करेंगे तब तक बच्चों के अंदर वो anxiety रहेगी। और इस anxiety की वजह से बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं लेकिन उनके ग्रेड्स वो नहीं आ पाते, क्योंकि रिसर्च ये बात कहती है मोर देन एट परसेंट जो है उनके ग्रेड्स कम हो जाते हैं just because of the anxiety. उसके बाद ना सिर्फ ये इनके ग्रेड्स पे इफेक्ट होता है, इनके इंट्रापर्सनल इंटरपर्सनल रिलेशनशिप पे, और ये बच्चे जो होते हैं वो कैरी ऑन करते हैं बचपन से लेके अपने फैमिली लाइफ में, फिर वो अपने बच्चों को वो anxiety transfer कर देते हैं। जिन पेरेंट्स में anxiety होती है उन बच्चों में भी anxiety होती है। तो अगर आज आप रोक देंगे, मैं अपने पेशेंट है, एक मेरे पेशेंट उनको मैंने कहा कि अगर आप 360 का टर्न लेंगे तो you will see it, और उन्होंने लिया और उनके बच्चों में एकदम change I because he was doing something else. लेकिन जब उन्होंने इन चीज़ों को टेकन केयर किया तो बच्चे की anxiety with the passage of time Aahista Aahista ख़त्म हो गई। इससे आपके बच्चे मेडिकेशन से बच सकते हैं, सक्सेसफुल हो सकते हैं जो आप चाहते हैं उनसे, उनके अंदर लीडरशिप क्वालिटी है उनको इवॉल्व करें, किस तरह से वो लीडर बन सकते हैं। लेकिन इन्हीं चीज़ों की वजह से उनके अंदर बहुत सारी और प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। बहुत सारे मेरे पास पेशेंट्स आते हैं जो बताते हैं कि बचपन में ये ये चीज़ें हुई थी, जब मैं उनकी हिस्ट्री लेती हूँ, जिसकी वजह से आज वो सफ़र कर रहे हैं। जब ये anxiety लॉन्ग टाइम चलती है, कॉर्टिसोल क्रिएट होता है, तो आ, उनका ब्रेन भी कंप्रोमाइज़ हो रहा होता है, वहाँ पे डैमेज हो रहा होता है जो आपको नज़र नहीं आता है। तो काइंडली इन चीज़ों को सोचें, देखें और बच्चों की हेल्प करें, ताकि ये कि आप एक अच्छी कौम को रेज कर सकें। Thank you very much, hope it helps you.